Hi guys, welcome back to our YouTube channel my education support. तो गाइस हम क्लास टेंथ के NCERT चैप्टर फर्स्ट जो कि है Chemical Reactions And Equations के बारे में पढ़ रहे थे। हमने केमिकल इक्वेशंस तो पढ़ा दिया, आपको समझा दिया अच्छे से। होप सो आपको वो वीडियो काफ़ी अच्छी लगी होंगी और समझ में आया होगा। और आगे हम बढ़ते हुए अब हम आते हैं केमिकल रिएक्शंस पे। तो गाइस केमिकल रिएक्शंस जो होते हैं वो बेसिकली पांच तरह के होते हैं, ठीक है। पहला जो होता है वो होता है कॉम्बिनेशन रिएक्शन, दूसरा जो होता है वो डिकम्पोजिशन रिएक्शन, तीसरा डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, चौथा डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन एंड जो पांचवा होता है वो होता है रिडक्शन एंड ऑक्सीडेशन रिएक्शंस। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। जो हमारा सबसे पहला है वो है कॉम्बिनेशन रिएक्शन। कॉम्बिनेशन रिएक्शन में बेसिकली क्या होता है कि एक या एक से ज़्यादा जो होता है आपके रिएक्टेंट जो होते हैं जुड़ते हैं और प्रोडक्ट बनाते हैं, ठीक। कंबाइंड होकर एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट जो देते हैं वो होते हैं कॉम्बिनेशन रिएक्शन। ये जो होते हैं बेसिकली वो एक्सोथर्मिक प्रोसेस होते हैं, ठीक। इसमें क्या है कि जैसे एग्जांपल यहाँ पे दे रखा है और एक्टिविटी से भी समझाया है, तो वही एक्टिविटी के बेस पे हम यहाँ पे आपको समझा। कैल्शियम ऑक्साइड जो क्विक लाइम होता है, जिसको आप कहते हैं चूना, उसे जैसे ही आप पानी में डालते हैं तो आपको क्या दिखेगा कि वो एक गैस, एक बुलबुला के टाइप में निकलेगा, ठीक है। वो हीट, हीट निकलता है, ठीक है। लार्ज अमाउंट ऑफ हीट जो होता है रिलीज करेगा और वाटर से रिएक्ट करने के बाद वो क्या बना लेता है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बना लेता है, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं, स्लैक्ड लाइम बोलते हैं। ओके, तो देखिए यहाँ पे दिया हुआ है कि कैल्शियम ऑक्साइड जो होता है वो रिएक्ट करता है एच टू ओ से और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बना लेता है। फाइन, चलिए यहाँ क्लियर हुआ। और इसमें क्या बता रखा है इसने कि in this reaction calcium oxide and water combine to form a single product calcium hydroxide. Such a reaction in which a single product is formed from two or more reactant is known as combination reaction, जैसा कि मैंने पहले ही आपको बता दिया है। फाइन, तो चलिए देखिए आगे क्या है इसमें। देखिए यहाँ पे क्या दे रखा है कि let us discuss some more example of combination reaction. यहाँ पे कुछ कॉम्बिनेशन रिएक्शन के एग्जांपल दिए हैं, जैसे बर्निंग ऑफ कोल, ठीक है, कोयले का बर्न करना। जैसे कार्बन है, कार्बन जब ऑक्सीजन से रिएक्ट करेगा तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकालता है। वैसे हाइड्रोजन जो होता है वो ऑक्सीजन से जब रिएक्ट करता है तो वाटर बनाता है। तो ये क्या है, सिंपली एक यहाँ पे कॉम्बिनेशन रिएक्शन बन रहा है, because यहाँ पे रिएक्टेंट के साइड में दो दो जो है रिएक्टेंट हैं और प्रोडक्ट हमारा एक बन रहा है ना, दो दो रिएक्टेंट मिलकर एक प्रोडक्ट बना रहे हैं, तो ये क्या है, कॉम्बिनेशन रिएक्शन है। फाइन, और आगे क्या दे रखा है कि in activity 1.4 we also observe a large amount of heat is evolve. मैंने पहले ही बता दिया कि ये रिएक्शन क्या होता है, ज़्यादातर क्या होता है कि ये एक्सोथर्मिक प्रोसेस होता है। बर्निंग ऑफ नेचुरल गैस, ठीक है, यहाँ पे जो है आपका मीथेन दे रखा है सी एच फोर और ऑक्सीजन, ठीक है, रिएक्ट करके कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर बनाते हैं, ठीक है। और यहाँ पे ये भी क्या है हमारा कॉम्बिनेशन रिएक्शन है, बट ये क्या है, एक्सोथर्मिक प्रोसेस यहाँ पे हो रहा है। तो गाइस यहाँ पे देख रखा है कि जैसे हम खाना खाते हैं, ठीक, खाना खाने के बाद वो डाइजेस्ट होता है, जैसे कि राइस हुआ, पोटैटोज हुआ, bread and bread contain carbohydrate, ठीक। अभी क्या होते हैं कि ये जितने भी कार्बोहाइड्रेट होते हैं वो क्या करते हैं कि ब्रॉक हो जाते हैं ग्लूकोज के फॉर्म में, फाइन। अब जो ये था ग्लूकोज जो होता है ऑक्सीजन से रिएक्ट करने के बाद कार्बन डाइऑक्साइड बनाता है, वाटर देता है और एनर्जी देता है, फाइन। ये जो प्रोसेस होती है इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, रिस्पायरेशन प्रोसेस बोलते हैं, ठीक है। आप इसको रिस्पायरेशन रिएक्शंस भी कह सकते हैं। दूसरा जो रिएक्शन दे रखा है इसमें बता रखा है कि decomposition of vegetable matter into compost also an example of exothermic reactions, ठीक है। ये भी एक एक्सोथर्मिक रिएक्शन का एग्जाम्पल्स है, फाइन। नेक्स्ट जो रिएक्शन आपका है वो है डिकम्पोजिशन रिएक्शन। डिकम्पोजिशन रिएक्शन मतलब होता है कि डिकम्पोज होना, टूट जाना, ठीक है। तो यहाँ पे एग्जाम्पल्स दे रखा है इसमें कि आपका फेरस सल्फेट है, फेरस सल्फेट क्रिस्टल जो है और उससे जब हम हीट देते हैं, ठीक है, वहाँ पे एक एक्टिविटी दे रखा है। देखिए यहाँ पे बॉइलिंग ट्यूब लिया है, फेरस सल्फेट क्रिस्टल है, ठीक है, ट्यूब में, और उसको क्या किया है कि वो बॉयल कर रहा है, नीचे बर्नर जला रखा है, ठीक। तो यहाँ पे क्या दे रखा है कि एक ऑर्डर ऑफ बर्निंग सल्फर, ठीक है, यानी कि सल्फर का जो स्मेल है वो ऑर्डर स्मेल है, ठीक है। और यहाँ पे फेरस सल्फेट जो है उसे जब हम हीट दे रहे हैं तो ये फेरिक ऑक्साइड और sulphur dioxide and sulphur trioxide दे रहा है, ठीक। नेक्स्ट जो रिएक्शन यहाँ पे दे रखा है कि जैसे आपका लाइम स्टोन में कैल्शियम कार्बोनेट जो है उसे जब हम हीट देते हैं तो वो क्विक लाइम में चेंज हो रहा है, ठीक है, कैल्शियम ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड में चेंज हो जा रहा है, ठीक, ये भी डिकम्पोज हो रहा है, तो ये भी रिएक्शन क्या है आपका, डिकम्पोजिशन रिएक्शन है, ठीक है। तो देखिए बाय द NCERT लाइन हम आपको बता रहे हैं, यहाँ पे दे रखा है कि decomposition of carbonate to calcium oxide and carbon dioxide on heating is an important decomposition used in the various industries. Calcium oxide is called lime और quick lime. It has a many uses, one in the manufacture of cement, ठीक है, आपका ये जो लाइम स्टोन होता है वो सीमेंट वगैरह का मैन्युफैक्चर में यूज होता है। When a decomposition reaction is carried out by heating it is called a thermal decomposition, ठीक है, इन्हें थर्मल डिकम्पोजिशन भी कहते हैं बिकॉज यहाँ पे इन्हें, अ, टूटने के लिए हमें हीट की ज़रूरत होती है, ठीक है। लेट्स सी, यहाँ पे एक्टिविटी दे रखी है एक एक्टिविटी 1.6 में, उसमें यूजर्स जो है वो एक ट्यूब लिया है, ट्यूब में उसने लेड नाइट्रेट रखा है, ठीक है, इसके बाद उसे बॉयल कर रहा है और यहाँ पे टेस्ट ट्यूब होल्डर रखा है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं इसमें क्या होता है कि ये जो लेड आपका जो लेड नाइट्रेट है, लेड नाइट्रेट को जब हम हीट देते हैं तो ये लेड ऑक्साइड, लेड नाइट्रेट जो होता है उन्हें जब हम हीट देते हैं तो वो लेड ऑक्साइड, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन में चेंज हो जाता है, ठीक है। यानी कि आपका जो ये लेड नाइट्रेट है वो जो होता है टूट जा रहा है, ठीक। तो इस तरह से ये भी क्या हो रहा है, डिकम्पोज हो रहा है, तो ये भी क्या हुआ हमारा डिकम्पोजिशन रिएक्शन हुआ, फाइन। तो गाइस नेक्स्ट जो है यहाँ पे एक एक्टिविटी दे रखी है जो काफ़ी ही इंटरेस्टिंग एक्टिविटी है। इसमें क्या है, कोई एक यूजर जो है एक प्लास्टिक मग ले रखा है, ठीक है।
Drill two holes at its base in and fit rubber stopper in this hole, insert carbon electrode in this rubber stoppers, ठीक है। उसने क्या ले रखा है कि एक कैथोड बना लिया है जो कि हाइड्रोजन है, दूसरा जो है एनोड है जो कि ऑक्सीजन है, ठीक। यहाँ से उसने 6 वोल्ट बैटरी दे रखी है, एक स्विच लगा रखा है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे दे रखा है कि fill the mug with water such the electrode are immersed, ठीक है। उसमें इलेक्ट्रोड उसने डाल रखा है जो कि इलेक्ट्रोड में आपका कैथोड और एनोड है। Add a few drops of dilute sulphuric acid to the water, ठीक है। ये उसके कंडक्शन के लिए उसने डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड को डाल रखा है, ठीक। अब क्या दे रखा है इसमें कि take two test tube filled with water and invert them over the two carbon electrode, switch on the current and leave the apparatus undisturbed for some time, ठीक। थोड़ी देर बाद आप देखेंगे कि जो हाइड्रोजन वाला इलेक्ट्रोड है उसमें से कुछ बबल्स निकल रहे हैं और वैसे ही जो आपका ऑक्सीजन एनोड है उसमें से छोटे-छोटे बबल्स निकल रहे हैं। तो ये क्या है, आपका हाइड्रोजन गैस दे रहा है और यहाँ से जो है वो ऑक्सीजन गैस दे रहा है, ठीक। तो यहाँ ये क्या है, इलेक्ट्रोलिसिस ऑफ वाटर हो रहा है, ठीक है। वाटर का इलेक्ट्रोलिसिस हो रहा है यानी कि वो आयंस के फॉर्म में टूट रहे हैं, ठीक। तो ये भी एक तरह का आपका डिकम्पोजिशन रिएक्शन हुआ, ठीक। तो गाइस जो नेक्स्ट एक्टिविटी है वो है वन एक्टिविटी 1.8। इसमें क्या है कि 2 ग्राम सिल्वर क्लोराइड को चाइना डिश में ले लिया है, ठीक है। सिल्वर क्लोराइड का कलर आपको पता ही है कि वाइट कलर का होता है, तो आप देखेंगे सनलाइट में रखने के बाद जो है वो ग्रे कलर में चेंज हो जा रहा है, ठीक है। तो ये जो ग्रे कलर में चेंज हो, हो रहा है उसका जो रिएक्शन है वो यहाँ पे दे रखा है कि ए जी सी एल जो है आपका सिल्वर क्लोराइड है, जब सनलाइट उस पर पड़ रही है तो सिल्वर और क्लोराइड फॉर्म में अलग-अलग चेंज हो जा रहा है, यानी कि वो डिकम्पोज हो रहा है, ठीक है। तो डिकम्पोजिशन किसका हो रहा है, सिल्वर क्लोराइड का हो रहा है। इसलिए क्या है कि सिल्वर क्लोराइड का जो रिएक्शन है वो क्या है, एक डिकम्पोजिशन रिएक्शन है। जैसे सिल्वर क्लोराइड का था वैसे यहाँ पे सिल्वर ब्रोमाइड का भी एज वेल एज वैसा ही रिएक्शन है। यहाँ पे क्या है कि आपका सिल्वर ब्रोमाइड जो है सनलाइट के प्रेजेंस में सिल्वर को अलग कर रहा है और ब्रोमीन को अलग कर दे रहा है, ठीक है। यहाँ पे भी डिकम्पोजिशन हो रहा है, बट जो डिकम्पोजिशन रिएक्शन होता है वो एक एंडोथर्मिक प्रोसेस होता है। जैसे कि आप पढ़े थे कम, पहला रिएक्शन जो था आपका कॉम्बिनेशन रिएक्शन था जो कि वो एक एक्सोथर्मिक प्रोसेस है, वैसे ही आपका डिकम्पोजिशन रिएक्शन है जो कि एक एंडोथर्मिक प्रोसेस है। फाइन। इसमें क्या है कि देखिए एंडोथर्मिक प्रोसेस इसलिए क्योंकि ये सनलाइट यानी कि एनर्जी हीट ले रहा है, लेने के बाद इसके बाद वो जो है डिकम्पोज हो रहा है, इसलिए ये एंडोथर्मिक प्रोसेस है। यहाँ पे ये जो रिएक्शंस आपने देखा ना, इनका जो यूज़ होता है ना वो ब्लैक एंड वाइट फोटोग्राफी में होता है। तो गाइज अभी के लिए इतना ही, हम यहीं तक कंप्लीट करते हैं और आगे जो दो रिएक्शन है उसे हम आगे कंटिन्यू करेंगे। और हम अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगे तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। तब तक के लिए बाय बाय।